दोस्तों मैं इम्रान सिर्थी आप देख रहे हैं मोटिवेशनल टेक्नोजी चैनल अगर आप हमारे चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए जिससे आने वाली हमारी हर वीडियो आप लोगों को प्राप्त होती रहे हैं दोस्तों आज हम बहुत महत्कूर सूचना आप लोगों को देने जा रहे हैं जिस विलकार उत्तर परदेश में गंगा एक्सप्रेस्वी का निर्मान चल रहा है और अगर हम इस एक्सप्रेस्वी की बात करते हैं तो 80% इस एक्सप्रेस्वी का निर्मान हो चुका है जो की मेर प्रियाग रास तक इस एक्सप्रेस्वी को बनाया जा रहा है और इसके साथ साथ उत्तर परदेश के स्यम स्रीयों की आदित्तिनाथ जी ने जिस पिलकार घोसना की थी कि इस गंगा एक्सप्रेस्वी के निकट उद्योग पॉरिडोर की इस्तापना की जाएगी तो मेरट जिले के बिजोली सिर्ट जहां से ये एक्सप्रेस्वी स्टार्ट है तो वहाँ पर भी उद्योग पॉरिडोर गलियारा बनाने के लिए किसानों की जमीनों का बेनामा किया गया है और अब प्रिजेंट में बहुत ही महत्पून सूचना आई है ये तो हम मेरट जिले की बात करी है जो विजोली गाओं में किसानों की जमीन का बेनामा किया गया है उद्योग पॉलिडोर के लिए इसे पिरकार इसके नैश्ट अगला जो जिला पढ़ता है वो पढ़ता है हापूल जिला और हापूल जिले के लिए जो बहुत बड़ी अपडेट सामने इकलकाई है कि हापूल जिले के अंदर जो पीर नगर से लेकर सिखेरा तक इसके निकट गंगा एक्सप्रेस लेके न प्रदान मंतरी के लिए जो चुनाव चल रहा था वो अब समाप्त हो चुका है और चार जून को वोटिंग खुले वाली है क्योंकि उत्तर परदेश के सियम स्रीयों की आरितेना जी जब से चुनाव में लगे है जब से कोई भी कैबिनेट की मिटिंग नहीं हुई है इसलिए जितने भी प्रिस्ताव है इस उत्तर परदेश के अंदर जितने भी कारे चल रहे हैं उनके उपर जो कैबिनेट मिटिंग होती है उसको लेकर कोई भी कैबिनेट मिटिंग नहीं हुई है तो चार जून के बाद कैबिनेट मिटिंग बैठेगी जो जो प्रिस्ताव अब तक जो यूपिडा है जो अब तक यूपिडा ने तयार किया है उसके बाद उन केबिनेट में उन प्रोजेक्टों पर महर लगाई जाएगी तो चार जून के बाद इन प्रोजेक्ट पर महर लगेगी लेकिन जो यूपिडा के जो अधिकारी है क्योंकि एनेचाई की भी इसके अ जिसके कारण जो उध्योग पती है उनको इस गंगा एक्सप्रिस भी के निकट अगर जमीन वो खरीते है तो उनको सर्विस रोल भी चाहिए और पिलस उनको आने जाने के लिए भी विसेश जो है इस्टेज भी चाहिए तो इसके लिए भी एक प्रिस्ताव तयार किया गया है कि पीर नगर से लेके सिखेडा तक और पीर नगर से अगर हम बात करते हैं पीर नगर से पहले अटोला पड़ता है जहां पर सर्विस रोल दी जाएगी पिलस यहां पर किसानों ने पहले यहां पर इंटरचैंज नहीं ता लेकिन किसानों ने यहां पर धन्ना प्रिदिशन किया सरकार से बात की यूपिडा के लिकारी से बात की तो यहां के किसानों ने भी यहां पर इंटर्चेंज ले लिया है तो उतार चड़ाओ यहां पर हो गया है उसके बाद पीन नगर आता है पीन नगर से लेके सिकारे तक जितने भी गाउं पढ़ते है इसके निकट यूप के बाद जैसे ही वोटिंग मने ही सरकार किसी की भी बने लेकिन जो प्रोजेक्ट इस वक्त चल रहे हैं उन पर कोई भी प्रिभाव नहीं पढ़ेगा और जितने भी प्रोजेक्ट है उनको आगे बढ़ाया जाएगा क्योंकि यूपिडा बहुत ही जल्द कैबिनेट मुख्य पॉलिडोर के लिए लेगा उसको भी बहुत जल्दी ही प्रिस्तावित हुआ है उसको बहुत जल्दी फाइनल करकर जमीनों के बेनामे सुरू कर दी जाएगी तो दोस्तों यह बहुत बड़ी अपडेट निकल कर आ रहे ही इसी पिलकार हमारे साथ जोड़े है और अगर को कोई भी नहीं अपडेट आपको चाहिए तो हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं वीडियो देखने के लिए आपसे बहुत बहुत धन्नीवाद